हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त नीरू शर्मा एक बार फिर से लेकर आई हूँ बहुत ही शानदार चटनियाँ। ये चटनियाँ बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए हैं। टेस्ट में तो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है, लेकिन इसके और अदर बेनिफिट भी मैं आपको बताऊंगी। आप इसे सॉस की जगह भी यूज कर सकते हैं, ब्रेकफास्ट में भी। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। मैंने आठ दस लाल मिर्ची ली है, जो गीली वाली आती है वो वाली। तीन छोटे छोटे टमाटर लिए हैं, एक प्याज और एक बड़ा वाला लहसुन की कली, जो बड़ा आता है ना, मतलब ये छः सात कलियों के बराबर है एक ही लहसुन। इतना बड़ा लहसुन लिया है मैंने। एकदम अलग टेस्ट में, एक अलग अंदाज में और बहुत ही शानदार ये chutney बनाएंगे अपन। तो आप इसे पूरा देखिए और अच्छे से देखिए ताकि आप भी बहुत अच्छी chutney बना पाए। आप इसे शेजवान सॉस की जगह भी यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले मिर्चियों को तोड़कर इसमें जार में डाल लेना है और साथ ही डाल लेना है लहसुन। ये एक लहसुन पाँच छः कलियों के बराबर है। टमाटर भी मैंने ऐड कर लिए हैं, छोटे छोटे टमाटर हैं, ज़्यादा बड़े बड़े नहीं हैं, ये मीडियम साइज़ के हैं। और प्याज को आप अलग पीसिए, क्योंकि प्याज को अलग से पकाना है और इनको अलग से पकाना है, तो इन दोनों को अलग अलग अपने को ग्राइंड करना है। तो चलिए मैं ग्राइंड करने के बाद में दिखाती हूँ। ऐसा स्मूथ पेस्ट बना लेना है। एक बार आप इसे अच्छे से फेंट लीजिए ताकि इसमें बीज रहे ना। ये देखिए बीज, कोई कोई बीज दिख रहा होगा आपको इसमें, वो भी अच्छे से पिस जाए, क्योंकि टमाटर के और लाल मिर्ची के थोड़े थोड़े बीज रह जाते हैं इसमें। अब बारी आती है जो अपन ने प्याज लिया था उसको मैंने बड़ा बड़ा कट कर लिया है और इसके बाद में डालना है इसी मिक्सचर ग्राइंडर में। धोना चाहें तो धो सकते हैं, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि धोकर ही यूज करें, क्यों फालतू टाइम वेस्ट करना। तो मैंने इसी में इसको ऐड कर लिया है और थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि अच्छे से पिस जाए। देखिए थोड़ा सा बिल्कुल। तो चलिए ग्राइंड करने के बाद में मिलती हूँ मैं आपसे। प्याज ग्राइंड कर लिया है मैंने और चलिए सबसे पहले बनाते हैं बच्चों के लिए chutney. ये देखिए मैंने दही लिया है, इसको ठंडा किया था मैंने, लेकिन ज़्यादा ठंडा हो चुका है, थोड़ी थोड़ी आइस इसमें जम चुकी है, लेकिन कोई बात नहीं, मैंने इसको पहले ही फेंट रखा था तो इसमें गुठलियाँ नहीं होगी। और इसकी दो चम्मच जो अपन ने बनाई है लाल मिर्ची की chutney कच्ची वाली, वो दो चम्मच लेकर के आप इसमें ऐड कीजिए दही में और इसे मिक्स कर लीजिए। और साथ ही इसमें एक चौथाई चम्मच डाल देंगे नमक की, ताकि नमक का मेज़रमेंट भी इसमें ठीक रहे। आप इसे बच्चों की लंच बॉक्स में भी पैक कर सकते हैं और यहाँ पे घर पे रहें तब नाश्ते में भी इसका यूज किया जा सकता है। सैंडविच वगैरह पे लगाने के काम में आ जाएगा। आप सैंडविच बनाते हैं, पैटीज़ बनाते हैं, घर पे बर्गर बनाते हैं, उन सभी में ये chutney काम में आ जाएगी। बहुत ही लाजवाब इसका टेस्ट आएगा। इसकी जगह आप मार्केट वाला सॉस लेना भूल जाओगे, क्योंकि आप बार बार यही यूज करोगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है।
तो इसे दही में देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। जो बर्फ़ था ना, ये देखिए पिघल चुका है क्योंकि वो थोड़ा सा ही आइस जमना स्टार्ट हुआ था और ये ठंडी ठंडी chutney, वाह, बहुत ही लाजवाब। बच्चे तो बहुत इसे बहुत ज़्यादा खाएँगे। साथ ही आप इसे ब्रेड पे भी लगा करके खा सकते हैं। आप कोई भी फास्ट फ़ूड बनाएँ तो इसका यूज़ कीजिए। आप मेयोनीज़ वगैरह को, शेजवान chutney को, इन सबको तो भूल जाएँगे क्योंकि उनमें लॉन्ग लास्टिंग टाइम के हिसाब से केमिकल मिलाए जाते हैं। तो चलिए ये chutney तो हो चुकी तैयार, आगे बढ़ते हैं दूसरी chutney की तरफ़। मैंने एक पैन लिया है और इसमें घी लिया है मैंने चार पाँच चम्मच के जितना और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे गरम कर लेंगे। घी मेल्ट हो जाएगा तब इसमें जीरा ऐड कर देंगे। ज़्यादा धुआँ उठाना नहीं है, घी जल्दी से ही मेल्ट होकर के गर्म हो जाता है। वन फोर्थ चम्मच या आधी चम्मच जितना आप जीरा खाना चाहें उतना जीरा लीजिए और पका लीजिए। इसके बाद में अपन ने जो पेस्ट तैयार किया था प्याज का वो डाल दिया है। अपन ने उसी में जिसमें अपन ने chutney पीसी थी उसी में मैंने प्याज को पीसा, इसलिए आपको इस तरह का कलर दिख रहा है थोड़ा थोड़ा रेड रेड टाइप का, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, इसमें भी बहुत ही ज़्यादा शानदार अपनी chutney बनेगी। अपने को कलर भी बहुत अच्छा चाहिए, टेस्ट भी बहुत अच्छा चाहिए। अपने को ये ज़रूरी नहीं है कि अपन हर चीज़ को धो धो करके यूज करें, वही चीज़ बना रहे हैं तो आप उसी चीज़ में बना लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती, जैसे मैंने किया है। तो ये पक चुका है, गोल्डन ब्राउन होने के बाद में टमाटर को ऐड कर देना है आपको पकाकर, और आप इसे भी मिक्स कर लीजिए। और जब तक जाली नहीं पड़ जाए तब तक आप इसे पकने दीजिए। आप घी की जगह कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आप घर में हमेशा यूज करते हैं वो भी, और आप घी और तेल को एक साथ में मिक्स करके भी यूज कर सकते हैं। लेकिन घी से क्या है, बहुत ज़्यादा टेस्टी टेस्ट आता है इसका, इसलिए मैंने घी का यूज़ किया है। और आप चाहें तो ऊपर से बनने के बाद में भी घी ऐड करके खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है ये वाली lal chutney. आप इसे पकाइए और देखिए पकते पकते ये अपने आप ही घी को, तेल को जो भी आप डालोगे उसको साइड में छोड़ती जाएगी और इसमें जाली बनना स्टार्ट हो जाएगी और खुशबू बहुत अच्छी आएगी इसमें। इस वाली lal chutney में कोई भी धनिया पाउडर अलग से कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, केवल lal chutney है तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा शानदार खुशबू वाली और दिखने में भी बहुत ज़्यादा शानदार कलर है इसका। आप इसे मेयोनीज की जगह यूज कर सकते हैं, टमाटर सॉस की जगह यूज कर सकते हैं, कोई भी मार्केट में जो मिलती है चीज़ें अपन जो फास्ट फूड में यूज करते हैं उनकी जगह आप इस तरह की chutney बना करके यूज कीजिए। यकीन मानिए आप उनको भूल जाएंगे, जो महंगे महंगे आप प्रोडक्ट लेकर के आते हैं मार्केट से उन सभी को भूल जाएंगे। अपनी ये chutney बन कर के रेडी हो चुकी है। देखिए घी अलग साइड में हो चुका है और इसमें जाली बन चुकी है। तो नीचे से गैस को कर देना है बंद, और गैस को बंद नहीं करना चाहें तो आप ऐसे भी इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। मैंने वन फोर्थ चम्मच नमक ही ली है और वो इसमें ऐड कर देना है और मिला लेना है अच्छे से। और देखिए मैंने गैस को कर दिया है बंद और फिर मिला लेंगे क्योंकि गर्म है, आसानी से मिल जाएगा नमक।
तो ये बहुत ही शानदार सी lal chutney बन करके रेडी हो चुकी है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। इस तरह से आप निकाल लो, उसके बाद में ऊपर से घी और डाल करके खाओगे तो इसका टेस्ट और चार गुना क्या सौ गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। आपका एक लाइक और एक कमेंट मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते हैं, तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पहली बार आप यदि हमारे चैनल पे आए हैं तो, और प्रेस कीजिए बेल आइकन ताकि न्यू न्यू रेसिपी की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिलते रहें फास्टली। तो आज अपन ने बहुत ही कम टाइम में एक ही चीज़ से दो चटनियाँ बनाना सीख लिया है और दोनों ही बहुत ज़्यादा शानदार है टेस्ट में, खुशबू में बहुत ज़्यादा शानदार। दोनों ही चटनियाँ बच्चों के लिए भी है, बड़ों के लिए भी है, सब लोगों के लिए है। पूरा वीडियो देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद। आपको ये रेसिपी कैसी लगी एक बार फिर मैं बोल रही हूँ, ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएं ताकि मैं आगे भी मोटिवेट होती रहूँ। Thank you so much.